नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एयरलाइन से आ रही आज की जरूरी खबरों में। पहली खबर की जानकारी विस्तारा एयरलाइन से सामने आ रही है। विस्तारा एयरलाइंस आज अपनी सबसे आखिरी फ्लाइट ऑपरेट की है। आज के बाद अब विस्तारा नाम की कोई भी फ्लाइट ऑपरेट नहीं होगी। विस्तारा एयरलाइंस के जो भी एयरक्राफ्ट हैं वो सभी एयर इंडिया के नाम से अब ऑपरेट होंगे और विस्तारा के सभी एम्प्लॉय भी एयर इंडिया के एम्प्लॉय की तरह ही काम करेंगे। दोस्तों, जिन लोगों के पास भी विस्तारा एयरलाइंस के पॉइंट्स हैं उनको दो ऑप्शन दिए गए हैं। वो या तो अपने Points 31 दिसंबर 2024 से पहले उनको यूज़ कर लें या फिर अपने Points को एयर इंडिया में ट्रांसफ़र कर लें। इसके अलावा दोस्तों, अगली खबर कोलकाता एयरपोर्ट से सामने आ रही है। कोलकाता एयरपोर्ट पर एक ऐसे पैसेंजर को गिरफ्तार किया गया है जो कि Flight में बम होने की खबर दे रहा था। दोस्तों, इस समय इस तरीके की खबरें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। पिछले पंद्रह दिनों में 400 से अधिक इस तरीके की न्यूज़ सामने आ चुके हैं। जैसे ही ऐसी खबरें सामने आती है, एयरलाइंस कंपनियों को ज़रूरी एक्शन लेने पड़ते हैं, भले ही वो खबर गलत ही क्यों ना हो। इसके साथ साथ दोस्तों, अगली खबर स्पाइस जेट से सामने आ रही है। स्पाइस जेट कई सारे लोकेशंस पर सी प्लेन की सेवाएं शुरू करने जा रही है और इसका टारगेट है कि अगले साल 2025 तक कम से कम 20 सी प्लेन की सेवाएं शुरू करे। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत में कई सारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन हैं जहां पर सी प्लेन की सर्विस को शुरू किया जाता है। स्पाइस जेट ऐसे ही लोकेशंस पर अपनी सर्विसेज को देने की तैयारी कर रही है। इसके अलावा दोस्तों, अगली और आखिरी अपडेट एयर कनाडा की नई उड़ानों को लेकर सामने आ रही है। एयर कनाडा लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट से कनाडा के ओटावा के लिए अपनी नई उड़ानों की शुरुआत करने जा रही है। दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी खबर है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी इन उड़ानों के चालू होने का इंतजार कर रहे थे। आपको बता दें कि अब ओटावा से एयर कनाडा की इन उड़ानों से आप डायरेक्ट लंदन के लिए Travel करके आ पाएंगे। तो दोस्तों, ये थी इस वक्त की एयरलाइन से जुड़ी लेटेस्ट जरूरी खबरें जिसकी जानकारी आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से मिली है।